हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं Dr Harshad Kamdar. आज मैं नया विषय लेके आया हूँ। इस दुनिया में हर एक आदमी सुख पाने के लिए इधर उधर भागा दौड़ी करता ही रहता है, लेकिन उसे सुख मिलता ही नहीं। इसके लिए ये पांच सौ लालच के रूप में जिम्मेवार है। देखते हैं कौन से पांच सौ है ये। पहला स है Sampati, यानी पैसा, माल और मिलकत। ये सच है कि पैसे की वजह से हम सब कुछ खरीद सकते हैं, सुख सगवड़ पा सकते हैं, लेकिन जो रोजाना जिंदगी के बसर के लिए, खाने पीने के लिए और रहने के लिए चाहिए, उतने पैसे काफी है। फिर ज्यादा पैसों के लिए दौड़ा दौड़ी करना बेकार है। जब जिंदगी का अंत नजदीक आता है तब लगता है कि मैंने सुख तो पाया ही नहीं। समझ लो, पैसे का सुख के साथ कोई लेना देना नहीं है। सुख तो मन की अनुभूति है। दूसरा स है सत्ता। सत्ता पाकर आदमी समझता है मैं सब कुछ कर लूंगा, इठलाता है मैं सुख पा लूंगा, लेकिन ये सत्ता मारामारी और कुचक्र के बाद अगर पाई है तो मन अशांत हो जाता है, सुख मिलता ही नहीं। अपने तीन भाइयों को मारकर और अपने पिताजी को बंदी बनाकर औरंगजेब ने सत्ता हासिल कर दी, पूरे भारत का बादशाह बन गया, लेकिन उसका मन अशांत हो गया और उसे सुख मिला ही नहीं। इसके बदले भगवान महावीर और बुद्ध जो राजकुमार थे, उसके पास सत्ता थी, लेकिन वो समझ गए कि सत्ता से सुख मिलने वाला नहीं है। उस उन्होंने सत्ता का त्याग किया और खुद वन में जाके तपस्या की और उसको सुख मिला। मतलब साफ है, सत्ता से सुख मिलने वाला नहीं है। तीसरा स है सम्मान। लोग सम्मान पाने, इनाम लेने, ट्रॉफी लेने दौड़ा दौड़ी करते, भागा दौड़ी करते कि इससे सुख मिलेगा, लेकिन जब वो उसके फोटो और वीडियो दूसरों को बताने जाते हैं तो दूसरे मुंह मोड़ लेते हैं। किसी को इसमें कोई रस नहीं पड़ता। बड़े बड़े धर्मात्मा, महात्मा, गुरुओं सम्मान पाते हैं, आदर पाते हैं, लेकिन उसको मन की शांति मिले तभी उसको सुख मिलेगा, अन्यथा सुख मिलने वाला है ही नहीं। और उसके बाद भी अगर वो Sundari के पीछे और सत्ता के पीछे भागने लगे तो सुख उससे दूर हो जाएगा। चौथा स है Santan. हर एक माँ बाप अपने बच्चे को पढ़ाकर खर्च करके बड़ा कर उसे शादी कराते हैं, उसे नौकरी दिलाते हैं, लाइन पर लगा देते हैं और फिर उससे सुख की उम्मीद रखते हैं। लेकिन अगर संतान आलसी, पंगु या स्वार्थी निकला तो ये सब उम्मीदें बेकार हो जाती है। इसके बदले हर एक माँ बाप की फर्ज है कि वो संतान को पढ़ाए, उसको उसकी शादी कराए, उसको लाइन पर लगा के नौकरी दिलाए, फिर अपने आप आत्मसम्मान के साथ निवृत्त जीवन बिता सके, ऐसा आयोजन करना ही सुख पाने के लिए अच्छा रहेगा। पांचवा स है Sundari. इस दुनिया में सौंदर्यवान और रूपवान Sundari के पीछे सब लोग पागल है, दीवाने हैं, सुख पाने की दौड़ा दौड़ी करते हैं, लेकिन सब जानते हैं कि इससे सुख मिलता है। लंका का राजा रावण रूपवान सौंदर्यवान सीता के पीछे पागल हो गए, उसे वो अपने घर उठा लाए और फिर अंजाम क्या आया? पूरा लंका और उसका विनाश। अलाउद्दीन खिलजी सौंदर्यवान रानी पद्मावती के पीछे पागल हो गए। उन्हें उन्होंने उसे पाने के लिए कितनी लड़ाई और मानव संहार किए, लेकिन लड़ाई जीतने के बाद उसे क्या मिला? रानी पद्मावती का मृत शरीर, उसे सीख सुख, उसमें से सुख मिलेगा कैसे? इसके बदले Sundari पाने की घेलछा को छोड़ के अगर सौंदर्यवान स्त्री के बदले चरित्रवान, गुणवान और घर संभाले ऐसी स्त्री मिले तो वो बेहतर सुख देगी और वही बेहतर होगा। Sundari के पीछे भागना बेकार है। इस तरह ये पांचे सौ सुख पाने की दौड़ में निकम्मे है, बेकार है, ये लालच है। इसको छोड़कर छठा सौ बहुत उपयोगी है। आपको समझ आती है वो क्या है? वो है स्वस्थ शरीर। ये पूरे जीवन तक तुम्हारा साथ देखा देता है और सुख प्रदान करता है। बात समझ में आ गई ना दोस्तों?
दोस्तों, अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक करें, आप इसे मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और दूसरों को शेयर करना ना भूलें। अगर कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मुझे पूछ सकते हैं।